Hello friends, welcome to my channel Sheela's kitchen में आप सभी का स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे बहुत ही आसान सी मिठाई जो घर की चीज़ों से बन जाती है, बनाने में काफ़ी आसान है और खाने में काफ़ी टेस्टी है। सिर्फ और सिर्फ ये तीन इंग्रेडिएंट से बन के रेडी हो जाती है। तो फ्रेंड्स, रेसिपी को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा और ये रेसिपी आप सबको पसंद आएगी तो इसे लाइक, शेयर एंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलिए देर ना करते हुए आसान सी रेसिपी को बनाना हम स्टार्ट करते हैं। तो उसके लिए देखिए मैं एक बड़ा सा बाउल ली हूँ और उसके अंदर हम एक कप सूजी डालेंगे। देखिए कच्चा सूजी है, मैंने इसे रोस्ट वगैरह नहीं किया है। एक कप मैं सूजी ली हूँ और यहाँ पर इसके अंदर हम गर्म दूध डालेंगे। मैंने उबला हुआ दूध है और ठंडा नहीं है, थोड़ा सा गर्म है, उसको मैं एक कप डाल देती हूँ। आप यहाँ पर चाहें तो दो कप भी ले सकते हैं दूध को, लेकिन मैंने एक कप ही लिया है और इसे 10 से 12 मिनट के लिए रेस्ट पर छोड़ देंगे ताकि सूजी अच्छे से दूध के साथ में फूल जाए, यानी कि दूध को सोख लेगी और अच्छे से ये फूल जाएगी। और ये देखिए हमने 10 से 12 मिनट के लिए छोड़ दिया था और सूजी ने पूरा दूध सोख लिया है और फूल भी गया है। अब हमें क्या करना है, कढ़ाई पैन जो भी आपको लेना है बर्तन आप ले लीजिए और उसको कढ़ाई रखिए गैस के ऊपर और उसमें हम डेढ़ कप पानी डालेंगे। डेढ़ कप बोले तो जो घर में यूज़ करते हैं हम गिलास नॉर्मल दो ढाई सौ ग्राम का होता है, उससे मैं डेढ़ गिलास पानी ली हूँ और आधा कप मैंने गुड़ लिया है और आधा कप यहाँ पर मैं चीनी ली हूँ। तो आप इसे चीनी में भी बना सकते हैं और सिर्फ गुड़ में भी बना सकते हैं, लेकिन मैंने दोनों डाला है तो इससे और भी अच्छा लगता है। एक तो गुड़ का भी स्वाद आएगा और शक्कर का भी आएगा। अब इसको उबाल लेना है, बढ़िया से देख सकते हैं उबाल आ चुका है। अब इसके अंदर हम डाल देंगे सूजी को, जो सूजी हमने फूलने के लिए रखा था उसको इसके अंदर डाल देंगे। अब हम यहाँ पर गैस को धीमे कर देंगे, यानी कि मीडियम फ्लेम पे। हमने पहले हाई फ्लेम पे रखा था गैस को ताकि अच्छे से दूध और दूध बोल रही हूँ गुड़ और शक्कर पानी सब अच्छे से उबल जाए। उबाल आने के बाद में हम गैस को कम कर देंगे। जब सूजी डालेंगे उसके बाद इसे कम कर देंगे। मीडियम टू हाई फ्लेम पे रखेंगे, ज़्यादा कम भी नहीं। और इस तरह से इसे अच्छे से सूजी, गुड़ और चीनी को बढ़िया से मिलाते हुए सभी मिश्रण को इस तरह से चलाते हुए इसे मिक्स करना है ताकि इसके अंदर कोई भी लम्स वगैरह ना रह जाए और ये बढ़िया से अच्छे से पके। तो देख सकते हैं मैं इस तरह से चलाते हुए बढ़िया से इतना मैं पका ली हूँ और काफ़ी ये ठीक हो चुका है। अब हमें यहाँ पर क्या करना है, इस तरह से चलाने के बाद में थोड़ा जब गाढ़ा हो जाएगा तो इसके अंदर हमें घी डालना है। तो अब मैं यहाँ पर घी डालना स्टार्ट कर देती हूँ। तो देखिए पहले से हमने घी को गर्म कर रखा था, यानी कि मेल्ट हो गया है। वैसे भी गर्मी का मौसम है तो ये कम ही जमता है। अब इस तरह से हमने छोटी सी कटोरी से निकाल करके और इस तरह से मैं डालते जाऊंगी घी को और इस तरह से चलाकर इसे पकाते जाएंगे।
तो इसी तरह से दो से तीन बार ये प्रोसेस मैं करूँगी और मैं बिल्कुल स्किप नहीं कर रही हूँ, पूरा अच्छे से मैं आपको दिखा रही हूँ कि आपकी मतलब कोई भी मतलब इसमें मिस्टेकिंग ना हो। नहीं तो आप कहेंगे क्या आपने बताया अच्छे से नहीं बन रहा बोल के, सारा मैं दिखा रही हूँ। बहुत ही अच्छा लगता है जली टाइप का ये एक बिल्कुल यूनिक रेसिपी है। आप इस तरह से भी इस मिठाई को बना सकते हैं इस तरीके से। तो मैं फिर से डाल रही हूँ इसके अंदर घी। आप इसको ऑयल में भी बना सकते हैं, लेकिन जो घी का रिजल्ट होता है, जो टेस्ट होता है, वो नहीं आएगा, तो वो बात नहीं रह जाएगी इस मिठाई के अंदर। इसलिए आप हो सके तो आपके पास घी रहे तो घी डाल के ही बनाइएगा, बहुत अच्छा टेस्ट आता है। तो मैंने बता दिया आपको कि दो से तीन बार यही प्रोसेस करेंगे, यानी कि घी डालेंगे और इस तरह से इसे मिक्स करते हुए, चलाते हुए अच्छे से इसे पकाना है। तो इसे काफ़ी मतलब हमें गाढ़ा कर लेना है इस तरह से पकाते हुए। जब ये कढ़ाई छोड़ने लगेगा, चिपचिपा से नहीं रह जाएगा, तब जाके हम गैस को ऑफ करेंगे। बाकी मैं पूरा दिखा रही हूँ आपको, इसी तरह से चलाते हुए अच्छे से इसको मैं पकाती रहूँगी। जब तक ये कढ़ाई नहीं छोड़ेगा तब तक मैं ऐसे ही पकाऊँगी। देखिए मैंने फिर से थोड़ा सा घी डाल दिया और घी से क्या होता है ना, ये बहुत ही बढ़िया से कढ़ाई भी छोड़ता है और चिपकता नहीं है और इसमें काफ़ी अच्छा स्वाद आता है, इसीलिए मैं घी भी डाल रही हूँ। और इसका प्रोसेस ही यही है कि इस तरह से घी डाल के पकाएंगे तभी इसका रिजल्ट अच्छा आएगा। अब ये रेडी हो गया है, मैंने गैस को ऑफ कर दिया। अब एक प्लेट लिया है हमने और इसमें मैं ऑयल डाल रही हूँ, ऑयल बोल रही हूँ घी है, और घी से इसको अच्छे से हम ग्रीस कर लेंगे और ग्रीस करके ये इस मिश्रण को हम उसके अंदर डाल देंगे और डालने के बाद में इसे हमें फैला लेना है। तो इसे हमें गरम गरम ही, गरम में ही इसे अच्छे से इस तरह से फैला लेना है। स्पैचुला से हाथ नहीं लगाएंगे, नहीं तो हाथ जलेगा। और बढ़िया से देखिए इक्वली बढ़िया से बराबर होना चाहिए सभी तरफ, कहीं ज़्यादा कम नहीं होना चाहिए। और इस तरह से फैला करके स्पैचुला से हम इसे बराबर कर देंगे, चिकना कर देंगे बढ़िया सा। और इसे रेस्ट पे छोड़ देंगे ठंडा होने के लिए, एक घंटे डेढ़ घंटे जितना देर आपको छोड़ना रहे छोड़ दीजिए। और अच्छे से जब ये ठंडा हो जाएगा तो ये सेट हो जाएगा। लेकिन मैंने ज़्यादा देर इसे नहीं छोड़ा है क्योंकि मुझे जल्दी होती है कि जल्दी सूट का जो काम है मैं ख़त्म कर लूँ, तो इसलिए जल्दी में मैं कटिंग कर रही हूँ। थोड़ा बहुत ये ठंडा हो गया है, लेकिन थोड़ा सा अभी गर्म है। आप चाहें तो जल्दी होने के लिए इसे फ्रिज में भी रख सकते हैं ढक करके, ताकि बढ़िया से सेट हो जाए। और चाकू से इस तरह से इसे हमें शेप दे देना है। बहुत ही बढ़िया से कट जाता है। अगर आप लग रहा है कि गर्म है और चिपक रहा है चाकू इस मिठाई के अंदर, तो आप चाकू के अंदर घी लगा घी लगा लीजिए और इस तरह से पीसेस कट कर लीजिए। अब यहाँ पर आपको जो जैसा मर्जी करे, जैसा आपका मन है उस हिसाब से आप पीसेस कट कर सकते हैं, इसका शेप दे सकते हैं। तो मैं यहाँ पर बर्फ़ी का शेप भी नहीं दे रही हूँ, चौकोर इस तरह से।
कट कर लूँगी मैं, पेड़े के शेप दे रही हूँ। अब जैसा चाहें वैसा इसको कट कर सकते हैं। अब मैं इसे निकाल कर दिखाऊँगी, पहले इस किनारे को जो है ना निकाल देते हैं, क्योंकि वो बढ़िया से पीसेस नहीं है, किनारे हैं। अब मैं आपको निकाल के दिखाती हूँ। देखिए, बहुत ही बढ़िया एकदम जली टाइप की मिठाई बन के रेडी हो जाता है। और देख सकते हैं कितना बढ़िया बना हुआ है। और इसे आप चावल से, चावल के आटे से, चावल से बना सकते हैं। मैंने इसे सूजी से बनाया है और इसमें हमने दूध भी डाला है, लेकिन देख सकते हैं दूध डाल, गुड़ में डालने से फट जाता है और ये फटा भी नहीं है, बहुत ही बढ़िया बन के रेडी हो गया है। तो फ्रेंड्स, आप सब भी इसे एक बार ट्राई ज़रूर करें और रेसिपी पसंद आई हो तो इसे लाइक, शेयर, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा।